हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है SOL Solutions. मैं चंदन कुमार हाजिर हूँ आप सभी के सामने अपनी एक और नई वीडियो के साथ। सो गाइस, आज की इस नई वीडियो में हम बात करेंगे उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो SOL के स्टूडेंट्स हैं, चाहे वो किसी भी कोर्स के स्टूडेंट हैं, चाहे वो प्रोग्राम कोर्स के स्टूडेंट हैं या फिर वो ऑनर्स कोर्स के स्टूडेंट हैं। सो गाइस, जैसा कि आपने वीडियो का थंबनेल देखा और वीडियो में आप प्रवेश कर चुके हैं। सो गाइस, आज की इस नई वीडियो में हम बात करेंगे उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो भाई अपने Environmental Science को पढ़ना चाहते हैं। Environmental Science ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। ये बहुत सारे स्टूडेंट्स के पास में सेकंड सेमेस्टर में और बहुत सारे स्टूडेंट्स के पास में फर्स्ट सेमेस्टर में होता है। तो भाई आप सभी को पता है, आप सभी के लिए जो सेकंड सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं उन सभी की फ़ी रिसिप्ट जो है वो जनरेट हो चुकी है। आप अपने स्टूडेंट डैशबोर्ड में जाइए और वहाँ से आप अपने सेकंड सेमेस्टर के सब्जेक्ट्स को देख सकते हैं जो कि SOL के द्वारा आप सभी के लिए जनरेट कर दिया गया है। SOL ने खुद पे खुद आप सभी के लिए जो सेकंड सेमेस्टर की सब्जेक्ट है वो चूज़ कर दिए हैं। तो नाउ यहाँ पर हम बात करेंगे उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो Environmental Science को पढ़ना चाहते हैं, ना केवल SOL के, क्योंकि कॉमन सब्जेक्ट आप लोगों का कॉमन सिलेबस जो है Environmental Science का इग्नू का भी है। तो भाई उन दोनों तरह के स्टूडेंट्स के लिए भी आज की वीडियो में welcome है, आपके लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होने वाली है। तो आज हम बात करेंगे आपकी जो यूनिट नंबर 5 है, इग्नू की जो यूनिट है वो डिफरेंट हो सकती है। इसमें हम बात करेंगे पर्यावरण प्रदूषण के बारे में और ये आप सभी के लिए जो है पार्ट 1 वाली वीडियो है, ये क्लास नंबर 1 है आप सभी के लिए। तो यहाँ पर हम ज़्यादा तो नहीं बट आप सभी के लिए कुल 5 ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे जो आप सभी के एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। Environmental Science आप लोगों के लिए सब्जेक्ट ऐसा है जिसमें आपसे 5-5 मार्क्स के भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, 10-10 मार्क्स के भी पूछे जा सकते हैं और 20 मार्क्स के भी पूछे जा सकते हैं। तो आपको छोटे से लेकर लंबे आंसर तक तीनों तरीके के आंसर जो है वो प्रिपेयर करना है। चलिए आज की अपनी इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली बात, अगर आप लोगों के कोई भी डाउट है या फिर आप लोग हमारे ग्रुप से ज्वाइन होना चाहते हैं स्टडी ग्रुप से, तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट करके व्हाट्सएप पे आप सभी हमारे ग्रुप्स में ज्वाइन हो सकते हैं। तो नाउ यहाँ पर हम बात कर देते हैं उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो भाई पढ़ रहे हैं। स्टार्ट करते हैं आज की अपनी इस वीडियो को। तो सबसे पहली बात हम यहाँ पर बात करेंगे कि भाई वायु प्रदूषण क्या है। जैसे ही आप यूनिट नंबर 5 अपनी ओपन करोगे तो उसमें वायु प्रदूषण के बारे में आप लोगों को मिलेगा। इसमें हम बात करेंगे वायु प्रदूषण जो है वो है क्या। तो वायु प्रदूषण क्या होता है कि भाई हमारे वातावरण में कुछ ऐसे पदार्थ घुल मिल जाते हैं जिससे हमारा जो स्वास्थ्य है वो बिगड़ने लगता है। तो हम अगर बात करें तो कुछ ऐसे पदार्थ जो हमारे वातावरण में घुल मिल जाते हैं और इसकी वजह से हमारे जो स्वास्थ्य है वो बिगड़ना शुरू हो जाते हैं, यानी वो पदार्थ जो है वो हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है। तो ऐसे पदार्थों को या ऐसे प्रदूषण को हम क्या बोलते हैं? हम बोलते हैं वायु प्रदूषण। फिर से आप सभी के लिए रिपीट किया जाता है कि भाई हमारे वातावरण में कुछ ऐसे पदार्थ जो है घुल मिल जाते हैं या ऐसे पदार्थों का हमारे वातावरण में घुल मिल जाना जो हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, वे क्या कहलाते हैं? वो वायु प्रदूषण कहलाते हैं। वायु प्रदूषण अगर हम देखें तो सिर्फ दो कारणों की वजह से फैलता है। सबसे पहला कारण हम बात करें तो प्राकृतिक कारण है और दूसरा कारण बात करें तो मानव जनित कारण है। प्राकृतिक कारण और मानव जनित कारण वायु प्रदूषण को लेकर इसके बारे में एक अलग से क्वेश्चन आप लोगों के लिए हमने बनाया है, तो इसके अंदर हम आप लोगों को डीप से बताएंगे। सबसे पहली बात आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को ध्यान रखना है। आपसे लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि भाई वायु प्रदूषण के क्या प्रकार हैं, या फिर वायु प्रदूषण को छोड़कर भी आपसे प्रदूषण के प्रकार को पूछा जा सकता है। तो दोनों को बात करेंगे यहाँ पर हम। सबसे पहली बात तो प्रदूषण कितने प्रकार का होता है? तो प्रदूषण चार प्रकार का है। सबसे पहला जल प्रदूषण, दूसरा वायु प्रदूषण, तीसरा स्थल प्रदूषण और चौथा ध्वनि प्रदूषण। वैसे आप लोगों को ज़्यादातर बच्चे तीन ही जानते हैं, लेकिन आप लोगों को चारों याद रखना है, जल, स्थल, वायु और ध्वनि, ये चार प्रदूषण के आपके प्रकार हैं। ये इंपॉर्टेंट है सबसे ज़्यादा आप लोगों के लिए, यहाँ पर ध्यान रखना है आपको। एडवर्ड किंग ने सबसे पहले क्या किया था? प्रदूषण विरोधी कानून बनाया था। आप लोगों को ध्यान रखना है, इनके बारे में कई बार पूछा जाता है कि भाई प्रदूषण के रोकथाम हेतु क्या-क्या कदम कब से उठाए गए। तो सबसे पहला प्रदूषण रोकने के लिए एक कानून बनाया गया था, वो एडवर्ड किंग के द्वारा बनाया गया था। कब बनाया गया था? तो 1273 में बनाया गया था, यानी 1273 में बनाया गया था। ये क्या था? ये एक ऐसा विरोधी कानून था, ये इसलिए बनाया गया था क्योंकि लोग बाग पहले क्या करते थे, ये यूरोप के अंदर कानून बना था। मैं आप लोगों को ये भी बता दूं कि लोग बाग क्या करते थे, अपने घर को गर्म करने के लिए जो कोयले की जो आंच होती है उसका प्रयोग करते थे। एक तरीके से जैसे कोयले जला लेते थे और जैसे ही उसका धुआं खत्म हो जाता है उसको वो घर के अंदर रख लेते थे एज अ हीटर की तरह काम करने के लिए। तो भाई लेकिन उससे क्या होता था, कई प्रकार की लोगों को सांस की बीमारी या फिर कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा बढ़ने की वजह से लोगों की मृत्यु हो जाती थी और इस वजह से मृत्यु लोगों के ना हो, इसीलिए एडवर्ड किंग ने क्या किया था, सबसे पहला प्रदूषण विरोधी कानून बनाया था। तो आप लोगों को ये याद रखना है। अब बात करते हैं हम क्वेश्चन नंबर सेकंड की। वायु प्रदूषण को कितने भागों में बांटा जा सकता है, यानी जैसा कि मैंने ऊपर बोला बताया था, वायु प्रदूषण के प्रकार या वायु प्रदूषण किन वजह से उत्पन्न होता है, तो भी आप लोगों को ध्यान रखना है। इसको दो वर्गों में ही बांटेंगे हम, दो तरीके से, दो कारणों की वजह से, दो प्रकारों की वजह से जो है वायु प्रदूषण फैलता है। सबसे पहला प्राकृतिक प्रदूषण यानी सो now यहाँ पर हम बात करेंगे अपने फ़र्स्ट प्रकार के बारे में, जो कि है प्राकृतिक प्रदूषण का प्रकार। यानी वायु प्रदूषण जो है वो प्राकृतिक कारणों की वजह से भी होता है। जैसे हम कई सारे कारणों को यहाँ पर रेखांकित करेंगे। सबसे पहला आप लोगों के लिए है ज्वालामुखी विस्फोट। हम देखते हैं जो वॉल्केनो है वो जब भी भी फटता है, जब भी उसके अंदर विस्फोट होता है तो उसके अंदर से तरह तरह का धुआँ निकलता है, तरह तरह की गैसें रिलीज होती है। और हमने स्टार्टिंग में ही पढ़ा कि वायु प्रदूषण क्या है कि भाई हमारे वातावरण में कुछ ऐसे हानिकारक पदार्थ या कुछ ऐसे अशुद्ध पदार्थ घुल मिल जाते हैं जो हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होते हैं, वही वायु प्रदूषण कहलाते हैं। तो आप लोगों को ध्यान रखना है कि ज्वालामुखी विस्फोट के कारण कई प्रकार के धुएँ या कई तरीके के हम क्या देखते हैं कि भाई कई प्रकार के धुएँ के अलावा गैसेस भी निकलती है जो हमारे वातावरण के लिए और हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। दूसरा, हम जंगलों की बहुत ज़्यादा कटाई कर रहे हैं। जंगलों की कटाई करने से क्या हो रहा है, तो हम देख रहे हैं दो चीज़ें। सबसे पहली चीज़ आप लोगों के लिए क्या हो रही है कि भाई जंगलों की कटाई की वजह से आप लोगों का जो स्वास्थ्य हैगा वो स्वास्थ्य बहुत ज़्यादा बिगड़ता जा रहा है जंगलों की कटाई की वजह से। तो भाई जंगलों की कटाई की वजह से स्वास्थ्य कैसे बिगड़ रहा है, अब ये भी देख लेते हैं। भाई पेड़ पौधे से हमें मिलता है ऑक्सीजन, और ऑक्सीजन हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। हमारी जनसंख्या बहुत ज़्यादा बढ़ रही है और हम कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ रहे हैं। अगर हम पेड़ों को काटते जाएंगे, जंगलों को काटते जाएंगे तो क्या होगा, हमारे वायुमंडल में बहुत ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ जाएगी, और जब कार्बन डाइऑक्साइड बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी तो तापमान गर्म हो जाएगा और इससे हमें सांस लेने में भी बहुत दिक्कत होगी। तो दूसरी चीज़ हमने क्या देखा कि भाई जंगलों की कटाई की वजह से भी प्राकृतिक प्रदूषण का ही कारण है जंगलों की कटाई। अगला है जंगलों में आग लग जाना। कई बार हम देखते हैं तापमान इतना बढ़ जाता है, तापमान ना भी बढ़े तो हमारी कई जगह की भूमि जो है वहाँ पर बरसात नहीं होती, जंगल सूखने लगते हैं। जैसे कि आपने देखा तो कुछ साल पहले भी ऑस्ट्रेलिया में जंगलों में आग लग गई थी, जिसकी वजह से हज़ारों जानवर मारे गए थे। बहुत सारे पेड़ पौधे में आग लगने की वजह से हमारा जो फॉरेस्टी एरिया था वो ख़त्म हो गया था, उससे जो धुआं निकला वो हमारे वातावरण के लिए हानिकारक था। तो भाई जंगलों में आग लगना भी प्राकृतिक प्रदूषण या वायु प्रदूषण को बढ़ाता है। अगला है आपका जैविक पदार्थ के सड़ने या गलने से। जैविक पदार्थ क्या होते हैं, जैसे मैं आप लोगों को बताता हूँ, जैसे आपका कोई भी अनाज है, कोई भी खाना है, अगर वो सड़ने लगता है, गलने लगता है, तो उसमें कुछ केचुए टाइप के कुछ कीड़े होते हैं, स्नेल्स टाइप के, वो उसके अंदर आने लगते हैं और वो जो बहुत ज़्यादा सड़ जाते हैं तो उससे अलग-अलग तरह की गैसेस निकलती है, हवा जब उससे टकराती है तो अलग तरीके की बदबू आती है और उससे क्या है वो हमारे स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है। और इससे क्या है कि भैया वायु प्रदूषण में वृद्धि होती है। अगर हम देखें तो ये सभी पॉइंट आप लोगों को बताने के लिए काफ़ी हैं कि प्राकृतिक प्रदूषण वायु प्रदूषण को कैसे बढ़ाता है। अगली चीज़ हम बात करेंगे मानव जनित प्रदूषण। मानव जनित प्रदूषण क्या है?
अब हम बात करेंगे मानव जनित प्रदूषण। तो भाई मानव जनित प्रदूषण क्या है कि ये एक ऐसे प्रदूषण है जो मानव द्वारा उत्पन्न होते हैं, यानी मनुष्य ही इसके रीज़न है, ह्यूमन की एक्टिविटी इसके कारण। जैसे मनुष्य जहाँ पर भी रहता है, बहुत सारे ऐसे इलाके होते हैं जहाँ पर इंसान मनुष्य झुग्गी बसा के रहता है, वहाँ पर ना उनके लिए नालियों की व्यवस्था, ना उनके लिए साफ पानी की व्यवस्था, मजबूरन उन्हें ज़मीन के अंदर का हैंडपम्प का पानी या फिर उन्हें ऐसा पानी पीना पड़ता है, या उनकी जो नालियाँ खुली होने के कारण क्या है कि तरह तरह की मक्खियाँ, तरह तरह के कीड़े, या जब हवाएं चलती हैं तो उनके स्वास्थ्य बिगड़ने का खतरा बढ़ जाता है। मनुष्य के कारण ही हमने देखा मनुष्य के आवासीय कारणों की वजह से यहाँ पर वायु प्रदूषण बढ़ रहा है, पहला। दूसरा है कारखानों में वृद्धि, कारखाने मतलब उद्योग, इंडस्ट्रीज में वृद्धि, उससे तरह तरह की जो गैसेस रिलीज होती है, तरह तरह के आप देख रहे हो उससे लिक्विड निकलते हैं और वो हमारी नालियों में जाते हैं, नालियों से वो बड़ी बड़ी किस में जा रहे हैं आप देखोगे नदियों में जा रहे हैं, और उन नदियों का, नदियों को भी वो दूषित कर रहे हैं। जैसे भाई दिल्ली की जो यमुना है उसका बुरा हाल है आज के समय में। अगला है मानव क्रियाकलाप। तो मानव क्रियाकलाप कई तरीके से, हमने फर्स्ट उनकी मानव की जो आवासीय एक्टिविटी देखी। अब मानवीय क्रियाकलाप की बात करें तो हम कई बार क्या कर रहे हैं, हम कंस्ट्रक्शन वर्क कर रहे हैं, हम निर्माण कार्य कर रहे हैं, जिसकी वजह से दुनिया भर का प्रदूषण बढ़ता है। दिल्ली में रहने वाले जो लोग हैं वो देखते हैं कि हर साल जो है कई बार पिछले दो सालों से तो ये देखा जा रहा है कि जो भी विनिर्माण के कार्य होते हैं उन पर रोक लग जाती है, क्योंकि प्रदूषण बढ़ता है ठंड की वजह से, वाहनों की वजह से हमारा प्रदूषण बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ये पॉइंट थे, हम ये कह सकते हैं जो भाई क्या थे, ये मानव निर्मित कारण थे, तो वो जो वायु प्रदूषण को बढ़ाते हैं। अगला है वायु प्रदूषण के क्या कारण है, यानी क्या क्या चीज़ें हैं ऐसी जो वायु प्रदूषण को बढ़ा रही है। तो इसमें गैसेस का आपको जिक्र करना है, यानी कि ऊपर के दो पॉइंट बता दिए, नंबर तो उसमें भी मिलेंगे आपको, बट अच्छे पॉइंट्स अगर आप लोगों को ऐसे ही चाहिए बिल्कुल अच्छी तरीके एक्सप्लेनेशन में, तो आप हमारे वीडियो को लाइक करें, अधिक से अधिक मित्रों तक शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो ये क्वेश्चन नंबर थर्ड है जिसे हम अब एक्सप्लेन कर रहे हैं आप लोगों को। यहाँ पर आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है वायु प्रदूषण के क्या कारण है, यानी वायु प्रदूषण क्यों उत्पन्न हो रहा है, किन गैसों की वजह से या किन चीज़ों की वजह से। सबसे पहला पॉइंट आपने देखा कार्बन मोनोऑक्साइड। तो ये क्या है कि यह पेट्रोल, डीजल, जीवाश्म ईंधन, लकड़ी, सिगरेट, इन सब के जलने से होता है। तो फिर से याद रखना है, पेट्रोल के जलने से, डीजल के जलने से, जीवाश्म, जीवाश्म मतलब हम जैसे ह्यूमन, हिंदुओं में एक प्रथा होती है कि भाई मरने के बाद में हम इसे दफनाते नहीं हैं, बल्कि हम उसे क्या करते हैं, जलाते हैं, और जलाने की वजह से जो जीवाश्म है, है ना, उसकी वजह से भी जो धुआं निकलता है, ठीक है, तो वो भी हमारे क्या करता है, प्रदूषण को बहुत ज़्यादा बढ़ाता है, ठीक है। इसके बाद में ईंधन, ईंधन मतलब लकड़ी को, जो लकड़ी जलाने से, सिगरेट जलने से जो धुआं होता है, इन सभी धुएं के उत्पन्न होने की वजह से हम देखते हैं वायु प्रदूषण जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। वायु प्रदूषण में अगर हम देखें 50% तक वायु प्रदूषण यही हमारे बनाता है, यानी हम ऐसी एक्टिविटी करते हैं ह्यूमन के कारण ही ज़्यादा होता है, और 50% तक जो है वो सिर्फ पेट्रोल, डीजल, जीवाश्म ईंधन, लकड़ी के रूप में या सिगरेट, इन सब के जलने की वजह से होता है, जिससे अब प्रॉब्लम बहुत सारी हो रही है व्यक्तियों को। क्या क्या प्रॉब्लम हो रही है, जैसे व्यक्ति को नींद ना आना, प्रदूषण कार्बन मोनोऑक्साइड से बढ़ने की वजह से। पहला ये। दूसरी अगर हम देखें तो लोगों को सांस लेने में दिक्कत हो रही है। दूसरी प्रॉब्लम क्या है? लोगों को सांस लेने में दिक्कत हो रही है। और तीसरी प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा जो है वो बच्चों को क्या हो रहा है कि भाई बच्चों का वज़न कम हो रहा है। ये एक पॉइंट आप लोगों को ध्यान रखना है, कार्बन मोनोऑक्साइड गैस बढ़ने से बच्चों का जो वजन है वो क्या हो रहा है, कम हो रहा है। अगला है, अगला पॉइंट है कार्बन डाइऑक्साइड। तो भाई कार्बन डाइऑक्साइड क्या है कि भाई एक ग्रीन हाउस गैस है जो कि जीवाश्म के ज्वलन से उत्पन्न होता है। तो कार्बन डाइऑक्साइड ये कई कारणों की वजह से होता है, जीवाश्म से उत्पन्न होता है। जीवाश्म मतलब जो भी जीव है उनके जलने से नहीं, जैसे हम है, ह्यूमन है, ह्यूमन हम क्या करते हैं, ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। तो ये कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादातर ह्यूमन की संख्या बढ़ने से कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ रहा है, पहला रीज़न ये है। दूसरी बात हम देखें वृक्षों की या जंगलों की हम कटाई कर रहे हैं, पेड़ों की कटाई कर रहे हैं, इसकी वजह से कार्बन डाइऑक्साइड उत्पन्न हो रहा है। क्योंकि जंगल क्या करता है, पहले वो जंगल फॉरेस्टी एरिया ज़्यादा है तो वो क्या करता है, ऑक्सीजन ज़्यादा छोड़ता है। अब ह्यूमन बन गए हैं ज़्यादा, यानी ज़्यादा जनसंख्या हो गई, इतने पेड़ नहीं है, तो भैया आप रेशियो भी निकालोगे इसका तो आप लोग देखोगे कि बड़ी बुरी समस्या है। इसके बाद में अगला पॉइंट है सी एफ सी, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सी एफ सी क्लोरोफ्लोरोकार्बन क्या होता है ये, ज़रा इसके बारे में बात करते हैं। तो भाई ये ओजोन परत को नष्ट करने वाला है सबसे ज़्यादा। आपने साइंस में टेंथ क्लास में, नाइन्थ क्लास में, एट्थ क्लास में लगातार आप ये पढ़ते हो कि एक रसायन होता है एक ऐसा क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो हमारे ग्रीन हाउस गैसों के अंतर्गत ही आता है। अगर आप देखेंगे तो जो हमारी फ्रिज, एसी, उससे जो गर्माहट निकलती है, उससे सीएफसी जो गैसें निकलती है, ये हमारी ओजोन लेयर, ओजोन परत क्या है मैं आप लोगों को बता देता हूँ। वैसे हम पढ़ेंगे जब हम वायु की, जब हम वायुमंडल की परतों के बारे में पढ़ेंगे तो हम देखेंगे समताप मंडल, आयन मंडल, बहिर्मंडल, अनेक प्रकार के हमारे वायुमंडल में मंडल मिलेंगे, जिसमें समताप मंडल में ही हम समताप मंडल में ही देखेंगे कि ओजोन परत है। ये ओजोन परत क्या करती है आप लोगों को याद रखना है। ये जो ओजोन परत है ये आखिर करती क्या है कि भाई ये सूर्य से निकलने वाली, ये सन है तो कई सारी लेयर है, तो सूर्य से निकलने वाली जो पराबैंगनी अल्ट्रा वाइट जिसे बोलते हैं, यूवी किरणें जो आपकी है अल्ट्रा वाइट रेज है ना, तो उनको रोकती है। ये जो किरणें सन से निकलने वाली जो अल्ट्रा वाइट रेज है, ये हम डायग्राम के माध्यम से कभी समझेंगे। आज ये पहली क्लास है तो आप लोगों को मैं थोड़ा थ्योरिटिकल ही दिखा रहा हूँ। यहाँ पर जो लिखी हुई चीज़ें आप लोगों को पेपर में कैसे लिखना है, वैसे मैं आप लोगों को और भी चीज़ें दिखाऊंगा जिसके अंदर आप लोग ये अच्छी तरीके से समझ पाएंगे। तो सूर्य से निकलने वाली जो पराबैंगनी किरणें होती है, अल्ट्रा वाइट रेज होती है, उनको ही रोकने की काम करती है। लेकिन हमने देखा, अगर आपने ट्वेल्थ क्लास की पॉलिटी भी पढ़ी है तो उसके अंदर आपने देखा होगा कि भाई जो नई नई एट आठवां चैप्टर है, वैसे सिलेबस में तो डिलीट था, बट आप लोगों को मैं बता दूं कि आठवां चैप्टर जो पहले ओल्ड सिलेबस में हुआ करता था, जिसमें वायु प्रदूषण के बारे में आप लोगों को बताया गया है, तो उस आ, आपने ये पढ़ा है कि भाई अंटार्कटिका में सबसे पहले ओजोन परत में छिद्र देखे गए और अलग अलग जगहों पर भी हो रहे हैं। इन पैराबैंगनी किरणों के आने से हमें कई तरह की स्किन प्रॉब्लम, ज़मीनों का जो है उर्वरा क्षमता खत्म होना, ये सारी प्रॉब्लम हमारे सामने आ रही है।
इसके साथ साथ गाइज आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रही है तो इसे लाइक करें और साथ ही साथ हमारे अगर आप ग्रुप्स में ज्वाइन होना चाहते हो तो आप यहाँ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा आप लोगों की कोई भी डाउट है तो आप हमसे पूछ सकते हैं। बाकी हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम बात करेंगे अगला सीसा के बारे में। भाई सीसा क्या है? तो भाई सीसा भी हमारे जो पर्यावरण है इसमें वायु प्रदूषण को बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अब देखिए जिसमें सी, सीसा, डीजल, पेट्रोलियम है ना, बैटरी, पेंट, ये सारे एक ऐसे, या फिर जो हम यूज़ करते हैं हेयर ड्रायर, इसके अंदर से कई गैसेस रिलीज़ होती है। और ये क्या करती है कि ये जो ह्यूमन का जो तंत्रिका तंत्र होता है, तंत्रिका तंत्र मतलब जो मेरु रज्जु से आप लोगों के माइंड से कनेक्ट होता है। आपने टेंथ क्लास की साइंस पढ़ी है तो उसके अंदर आपने तंत्रिका तंत्र के कार्य पढ़े होंगे। जैसे फॉर एग्जांपल मैं दूँ एक एग्जांपल, आपको याद हो जाएगा कि आपको कभी भी कोई सुई चुभती है तो आपको ब्रेन आपका इतनी जल्दी मैसेज करता है कि आप उस चीज़ को पहचानो ना पहचानो, लेकिन आपका हाथ हट जाता है। आप किसी गर्म चीज़ पे हाथ लगा दो तो आपका ब्रेन उसी समय रिकॉग्नाइज कर लेता है उस चीज़ को कि ये ठंडी है कि गर्म है। तो ये तंत्रिका न्यूरॉन सिस्टम जो होता है हमारा, ये इसी चीज़ को मैसेज देने का काम करता है। अगला पाचन तंत्र जो है इसको भी खराब कर रहा है हमारा, और इसके साथ हमें कैंसर जैसी समस्या जो है वो इसी वजह से हमारे शरीर में बढ़ने की कोशिश हो रही है। अगला है आपका ओजोन। तो ओजोन जो परत है, आपको मैंने जैसे कि पीछे ही बताया, समताप मंडल के अंदर है हमारे, और ये सूर्य की जो पराबैंगनी किरण है उसको आने से रोकती है, उसमें छिद्र होने की वजह से भी वायु प्रदूषण जो है वो बढ़ रहा है। तो आपको ये पॉइंट भी याद रखनी है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर अब नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के लिए आ गया है कि भाई कि अन्य प्रदूषण के अंदर किन किन प्रदूषण में रखा जा सकता है, यानी अन्य प्रकार के प्रदूषण। जैसे आपने प्रदूषण के टाइप्स पढ़े, इसमें आपने वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, इसके बाद में आपने ध्वनि प्रदूषण, या फिर आपने क्या पढ़ा, स्थल प्रदूषण। इसके साथ ही हम देखते हैं कि भाई एक और प्रकार का प्रदूषण हो चुका है जिसे हम अन्य बोलते हैं। इसमें क्या-क्या रखा जा सकता है तो आपको ध्यान रखना है। एरोसॉल, एरोसॉल क्या है कि वायु प्रदूषण का उत्पन्न करने वाला, ताप बढ़ाने वाला, विद्युत घरों से वाहन, जो फॉर एग्जांपल के तौर पे एरोसॉल प्रदूषण है। एरोसॉल क्या होता है मैं आप लोगों को बताता हूँ यहाँ पर। जैसे कारखाने, इंडस्ट्रीज है हमारी, है ना, यहाँ पर ज़्यादा हाई टेम्परेचर का काम होता है, या फिर ऐसे जो पावर प्लांट्स हैं बिजली के होंगे, है ना, या फिर जो वाहन है, इन सभी के कारण आज हमारा वातावरण में अनेक प्रकार की गैसेस फैल रही है और ये प्राकृतिक और मानव जनित दोनों रूप से हो रहा है, है ना। और धुआँ और धूप के कारण क्या हो रहा है कि भाई ये जो एरोसोल है, है ना, ये बहुत ज़्यादा हम देख रहे हैं, इसकी वजह से हमारे समाज में प्रॉब्लम हो रही है। तो एरोसोल का भी एक प्रकार है जिसे आप अन्य प्रकार की प्रदूषण में रख सकते हैं, आपको ये याद रखना है। अगला है आपका फ्लाइंग ऐश। ऐश का मतलब आपको पता ही है सबको, राख होता है, और फ्लाइंग का मतलब होता है उड़ना, उड़ना। तो भाई जो ये फ्लाइंग ऐश है ये आखिर है क्या, आप यहाँ पर समझिए कि भाई यहाँ पर बताया गया है कि इसे वर्तमान समय में अन्य प्रकार के प्रदूषण के रूप में यूज़ किया जाता है। फ्लाइंग ऐश द्वारा ईंटों, जैसे फॉर एग्जांपल हम ईंटों का निर्माण कर रहे हैं, ईंटों से निकलने वाला जो धू, एक तरीके से धूलकण होते हैं, है ना, वो वो या फिर हम देखते हैं जो मिट्टी से बनी हुई जो चीज़ें होती है, है ना, हल्की होती है, थोड़ी सी हल्की फुल्की मजबूत होती है। और फ्लाइंग ऐश क्या होता है, एक तरीके से पाउडर टाइप का होता है, ईंटों से या मिट्टी की चीज़ों से बना होता है। और ये क्या करता है, जब भी हम इसको जलाते हैं, जैसे मिट्टी को आपको पता है आप ईंट बनाना चाहते हो तो आपको पकाना पड़ता है, तो उसकी वजह से, उस कोयले की ताप की वजह से, है ना, या फिर हम बिजली की मदद से बना रहे हैं जिस भी तरीके से, तो उससे जो राख जैसा पाउडर जो उत्पन्न होता है उससे भी हमारे समाज में बहुत सारी प्रदूषण बढ़ रहा है। ये अन्य प्रकार का एक प्रदूषण है, ये आपने बहुत कम सुना होगा, लेकिन आप लोगों को ये याद रखना है, ठीक है। यदि इसका ठीक उपयोग ना किया जाए तो इससे हमें सांस की प्रॉब्लम हो सकती है, है ना। पेड़ पौधों पर भी क्या है, प्रकाश संश्लेषण लेने से वो रोकता है, यानी पेड़ पौधे अपना भोजन नहीं बना पाते इसकी वजह से, ठीक है। और पेड़ पौधे क्या होते हैं, सूखने लगते हैं। आप लोगों को ये याद रखना है। इसका निर्माण एल्युमिनियम, है ना, या फिर आपका सिलिकेट, कैल्शियम आदि के रूप में किया जाता है। यानी आज हम बर्तन जो घर में यूज़ करते हैं ये एशेस के ही होते हैं। इसके अलावा घरेलू कार्य के प्रदूषण, घरेलू कार्य जैसे गांव घरों में ठोस ईंधन के रूप में अधिकतम खाना बनाने के लिए लकड़ी, कोयला, है ना, चारकोल, इन सब चीज़ों का इस्तेमाल किया जाता है। और ये क्या करता है, वायु प्रदूषण को फैलाते हैं। या हम ये भी कह सकते हैं कि भैया ये जो है वायु प्रदूषण को बढ़ाने का कार्य करता है। आप लोगों को ये भी पॉइंट याद रखना है। अब हम बात करेंगे, देखिए ऐसे पॉइंट्स के बारे में जो आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे फॉर एग्जांपल कि भाई विश्व व्यापार संगठन, आपको पता होना चाहिए विश्व व्यापार संगठन, ऐसे अपने ट्वेल्थ क्लास में आपने पॉलिटी में पढ़ा ही होगा, डब्ल्यू टी ओ विश्व व्यापार संगठन के अनुसार प्रतिवर्ष चार से तीन मिलियन, लगभग तीन से चार मिलियन जिसे आप कह सकते हो कि लोग घरेलू कार्यों में प्रदूषण करते हैं और इससे बहुत सारे लोगों की जो है वो मृत्यु भी होती है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर है आप लोगों के लिए, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये आज की इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन भी होगा। आप लोगों के लिए चार ही क्वेश्चन हम डिस्कस कर रहे हैं। इसमें क्या है कि वायु प्रदूषण का प्रभाव क्या है, यानी क्या क्या वायु प्रदूषण के प्रभाव है। तो आप लोगों को पता है दो तीन चीज़ें, तो क्या है, सबसे पहली बात हमें सांस से संबंधित बीमारियां हो रही है, है ना। सिर्फ ह्यूमन पे ही नहीं, हमारी प्राकृतिक चीज़ों पर भी इसका असर पड़ रहा है। कैसे पड़ रहा है हम देखते हैं यहाँ पर कि भाई वायु प्रदूषण का प्रभाव पेड़ पौधे की जो कलियाँ हो रही है उनको सख्त बनाता जा रहा है। पेड़ पौधे क्योंकि ये क्या हो रही है, जो भी धुआं है, फॉर एग्जाम्पल के तौर पे मैं आप लोगों को बताऊं, आप अपने कमरे को बंद कर दीजिए और बंद करने के बाद में आप कुछ दिनों बाद देखोगे तो उस कमरे में आपको किताब, कॉपी, आपकी टेबल, आपके जो भी फर्नीचर है, उन सब पर आप देखोगे आपको एक जो धूल की कण की परत दिखाई देगी। है वो हमारे हमारे समाज में, लेकिन हमें दिखाई नहीं दे रही, हमें क्या नहीं हो रही, दिखाई नहीं दे रही, विजिबल नहीं हो रही। तो इस वजह से वो परत पे परत जमने लगती है, जमने लगती है, उससे उनकी कलियां जो होती है वो सख्त बन जाती है। आप इनको कैसे देख सकते हैं, तो आप धूप में भी देखेंगे तो आप लोगों को दिखेगा कुछ ना कुछ हमारे आस पड़ोस में कुछ ना कुछ चीज़ें ऐसी घूमती रहती है जो हमें वैसे नॉर्मली दिखाई नहीं देती।
ठीक है, जिससे आप देखेंगे कलियाँ जब सख्त हो रही है, इसकी वजह से जो फूल बनने से पहले ही क्या होता है, वो गिर पड़ते हैं। और पौधे की सतह चिकनी करते, अगर हम पौधे को देखें, पौधे की जो सतह होती है वो चिकनी बहुत ही रेयर होती है, क्योंकि सतह जो है वो काफ़ी सख्त हो जाती है, जिसके कारण वह अपना भोजन जो है वो बना नहीं पाती है, है ना। आपको ध्यान रखना, प्रकाश संश्लेषण वो नहीं ले पाती है। दूसरा पॉइंट है, आपको अच्छे पॉइंट लिखने हैं, कॉलेज के बच्चों आप, यानी स्कूलिंग स्टूडेंट की तरह बीमारी फैल रही है, हाँ, इसके अलावा सांस लेने में दिक्कत हो रही है, सिर्फ ऐसे ऐसे पॉइंटों से काम नहीं चलेगा आपको, आपको अच्छे पॉइंट लिखने पड़ेंगे। जीव जंतुओं पर या वायु प्रदूषण का भी प्रभाव पड़ा है, यानी जीव जंतुओं पर भी वायु प्रदूषण का प्रभाव पड़ा है, जिसके कारण कई तरीके की बीमारियां उन पे हो रही है, जैसे सांस से संबंधित, हमने एक पॉइंट बना दिया। अगला है वायु प्रदूषण का प्रभाव मौसम पर भी होता है, जिसके कारण मौसम बदलता रहता है। मौसम क्या होता है, बदलता रहता है, कभी बारिश हो जाती है जो कि बिन मौसम की हो जाती है, और बारिश नहीं भी होती, कई बार मौसम बनने के बाद भी बारिश नहीं होती, तो मौसम पे भी इसका प्रभाव है। मौसम पे भी हम ये कह सकते हैं, कई बार ठंड के टाइम में हम देखते हैं कि दिल्ली जैसे शहर में जब प्रदूषण बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो सूर्य की किरणें नहीं आ पाती, लोगों को सांस से संबंधित प्रॉब्लम होती है, आंखों में बहुत ज़्यादा प्रदूषण लगता है, तो ये प्रॉब्लम होती है। अगला फोर्थ पॉइंट, हमारे बगीचे या पार्क में सूखी पत्तियाँ होती हैं, उन्हें जलाने की जगह हम उन्हें खाद बनाना चाहिए, नहीं तो वो भी प्रदूषण हमारी बढ़ाती है। ठीक है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अगला, सर्दियों में ठंड से बचने के लिए लकड़ियों और अंगीठी, जो राजस्थान के लोग बाग ज़्यादातर इस्तेमाल करते हैं, कोयला आदि सब जलाते हैं, बल्कि इसकी जगह पर उन्हें हीटर जैसी चीज़ों का प्रयोग करना चाहिए। अब आप बोलोगे हीटर जलाने से तो सर जी हमने सुना है खून जलता है, तो ऐसा कुछ नहीं होता। आप लोग ऐसे इलेक्ट्रिक हीटर इतने क्लोज से नहीं, आप अपने कमरे को गर्म करने के लिए उसको यूज़ करें खाली। अगला पॉइंट है कि अपने वाहनों को हर तीन महीने बाद प्रदूषण चेक करवाना चाहिए। इस तरीके से हम प्रदूषण को रोक भी सकते हैं। तो भाई ये प्रदूषण ये प्रदूषण की आप लोगों के लिए यूनिट थी। मुझे ऐसा लगता है आज की इस वीडियो से आप लोगों को बहुत वैल्यू मिलेगी और इसी प्रकार के इंटरेस्टिंग वीडियोस पाने के लिए आप हमारी वीडियोस को लाइक करेंगे, अधिक से अधिक मित्र तक शेयर करेंगे और हमारे ग्रुप्स में ज्वाइन करने के लिए दिए गए नंबरों पे आप हमसे कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं व्हाट्सअप पे, बट वो एक व्हाट्सअप के लिए आप लोगों के लिए और बाकी नोट्स के लिए आप लोग हमें कॉल ना करें, क्योंकि अगर आप लोगों के लिए पीडीएफ की व्यवस्था होगी तो वो आपके ग्रुप्स के अंदर या फिर आप लोगों के लिए कहाँ पर आपके आपके लिए हम जो भी अलग अलग हमारे प्लेटफॉर्म है हम वहाँ पर आप लोगों के लिए व्यवस्था कर देंगे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बहुत सारे लिंक्स दिए गए जिसमें जाकर आप विभिन्न सोशल मीडिया के अकाउंट्स पे आप हमें फॉलो कर सकते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, अधिक से अधिक मित्रों तक शेयर कर सकते हैं। चलेगा इस मिलते हैं हम आपसे अपनी अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।